पक्टर का size change करने के लिए या फिर पक्टर को resize करने के लिए हम क्या करेंगे सबस्पवर्श को select करेंगे सारे picture से делать होने के बाद अब हम edit में जाके free transform option का choose करेंगे free transform को choose करने के बाद हम इसके corner से picture को resize कर सकते है और इसको कहीं पे भी उठाके blaze कर सकते है और फिर फाइनलाइज करने के लिए अटर की प्रस कर देंगे अब ये विक्चर रिसाइज होने के बाद फाइनलाइज हो चुकी है यहां पर हमारा पस यह जो ग्रे कलर आ रहे है that is because of कि हमारा जो यहां पर फार्क्रांड कलर लग है झाल झाल